तो वेलकूम आनमे यूट्यूब चैनल लर्निंग सपोर्ड फोर मोर इस प्रिशनल वीडियो डॉन फोरगे टो सब्सक्राइब इस चैनल तो आजकी इस वीडियो में बात करने वाले जो सब्सक्राइब करते हैं जैसा कि दूश्टों मारे पास बहुत सारा मेथड होता है ज्यों की जो लग्री जैसे की सलम करें जो गया वीडियो में वहां मिलता है लेकिन वह अगर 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 कोई लब का शुद्धा नहीं हो जो आप गट करना करना है। नाहीं में साइट करना। सीमेंट करें, वे आपको सेलेक्ट करना हा। भाईया आपको सबसे पहले देखना है कि यापने के देखना है कि सीमेंट क Wor inom हम चेड़ आप電चे। करते हैं इंडियन स्टेंडर के हिसाब से अगर कोई भी सिमेंट का पैकिट जादा अगर स्टोर हो चुका यानि मैनुफेक्ट्चर या सिमेंट बनने के तीन मंथ हो चुका उसके पास टेस्ट अपलीकेबल होता है पित्ष्ट कर देश्ट करने कोई जबरत नहीं होता है जो उसका इसका सही रहेगा ज़रत अगर तो जैसा कि दोस्तों जो सिमेंट का expiry date जो एक साल का होता है यानि एक साल वाज उसको यूज में नहीं ला सकते है जो मैं बताता हूँ कि अगर सिमेंट को अगर तीन मन्त हो गया यानि सिमेंट का कमी आ जाता हूँ अगर तीन मन्त का कमी आ जाता है अगर शे मंठ हो चुए यानि यहीं जो जो फिरुटेस। उसमें जगा जो चुका तो इसमें 40 से 50 से कमी आजाता तो जोना 12 मुंत ते जादा का यूच करना लेक्षाइन के टैम में जब ध्यान में रखे सबसे इंपोर्टन जी होता है लिकिन एक चीज़ याद रखे सारा टेस्ट अप्लिकेबल यह साइट का टेस्ट वह तीन मंद के बाद ही अप्लिकेबल होता है यानि मैनेफेक्टरिंग डेट से अगर तीन मंद ज्यादा हो चुका यह तब वहाँ पर सा पर पर देखा ज्था के ला फिसार निक्कार लाई जो नहीं लासकते है यानि कडर जो ग्रे होना जए है और यूनिफॉर्म होना चिरिय रिखना बी ओनम floss का कि यह और assets il record you heart युनिफॉर्म यानि एक जैसा कलर होना चाहिए जाए और नंबर । फिर दोस्तों आपका check for lumps लॉंप्स होता है किसी का धेड़ लगना जाए। एक मललूब कि एक कोई सिमेंट का बैग यह तो उसमें क्या होता है घ्र से गऊला के तरह हो जाता है तो यह तरह किसी तरह से यह प्रसा में यह नि ध्र स्यावल नहीं पर्टिकल नहीं पार्टिकल से एक लाइक दुसरे से हैं बाइंडिंग करता है तो इस तरह का पहले ही दन हो जाता है जो पहले हो जाता है तो उसमें जो स्टेंग्त कम हो जाता है यानि स्ट्रेंग्त रिडिटिक्षन उसका हो जाता है उस तरह के पार्टिकल यह उस तरह के बैक को जम लोग यूज में नहीं लेते हो जाए और नंबर फूर था दोस्तों जिए रबिंग टेस्ट में आपको करना यह था रबिंग में सिद्टी को रगणा या मसल ना जाए एक कि की समूथरी भलता है समूथ कि समूथ का साइज होता है 150 माीक्रretoन होता है how idealだ भून आपको जीदमें में आपको र।फे मिलसंद्व लगता है तो अगर समेंद होता है चुझा यानी का स्ट्रेंटी स्ट्रेंच कम चुगा स्ट्रेंग हो चुगा यादनि का स्ट्रेंच में का स्ट्रेंच का मिसल गज je सेनाई तरा से और सीमेंट को फिक होगे जहाए , अगर का अंधर चला यानि शींक हो जाता यानि धस जाता या। इतमींज कि इसी मेंट अच्छा है यानि गूट कॉल्टी का सिमेंट अगर ऑगर वही ट्रेन लगता है उपर जो क्या करता है , फ्लोटी होने लगता है इतमीज स्पेसिफिक ग्रेविटी के बारे में बताऊंगा कि यह भी डिपेंड करता है तो मैं सबसे लाइट में बताऊंगा जाए इस लिए जादा डिफाइड नहीं कर रहा बस इतना समझ लेगा इस सिमेंट को जब अगर किसी पानी से भारे हुए बाल्ती में ज़ा आप सिमेंट क भी जाए तो अगर नीचे चला जाता है याने धस जाता हो नीचे सिंक हो जाता हो इडमिस यह गुड़क्वाल्टी का सिमेंट है अगर उपर तैरने लगता हूं इस नहीं है जा अगर नंबर सिक्स है दोस्तों जह रहें के इंसर संथ होता ही आपको कुछ नहीं करना एक सि कर जितना कम अच्छा क्यूलटी में नहीं होता है घ्रांनेकर नंबर स्ख्षड व memo चुकाएंग जो से स्टीन का टेस्टिट करता है साइट भीज़र्ट टेस्टेर्च सेमेंट आपको 500 गॉर। पाने पाद पानी रिखेजिया प्लाब ने यूर्ट तका सब्सक्राइब करना है। 100 G stad को किया करना उसपर रखना इन्हीं प्लेश्ट करके जाए प्लेश्ट करने के बाद यह पानी से भरा हुआ होना चाहिए लुग का पानी सोल प sign with a अच्छहा ह़िए फॉलीटी होगा अगर सेप में कोई चेंजेस आता पाणि में Сейчасे सेफ में सहरा की सीमेंट इसका स्ट्रेंग कम हो चुके जो काम के वर्ग के लिए यूजा निक् ninguna या सकता है यह बात लिए कि उसके सेफ में जो चेंजस नहीं होना चाहिए जो जो भी पेस्ट है पानी में रखने के बाद जो चेंज नहीं होना चाहिए जाए जो एक good quality of cement अच्छा quality का cement होता है इसके सेफ में कोई चेंजस नहीं होना चाहिए जाए और नमबर एट है आपको कैसे करना cement के लिए जाए मैं यह बताता है कि करना क्या कि आपको एक block लेना जाए इसमें से block का वीर्थ 25 mm का होना चाहिए और आपका जाए ऑलियर सात Design के लिए जाए करना के लोग को पानी के अं नदर रख देना साथ दिन के ौर साथ الدिन minder के लिए जाए यानि उसका दिन बाद लिका लेना है और आपने पेस्ट बनाया था वह ब्लोग के सेवकते हो जागा उसके बाद आपको करने के उसको लेकर के बिर्धेन सहिए मेर्ड जो बॉलोग पर लगाना जो अगर वह बॉलोग जो अगर वह फैलिवर नहीं आता है उसमेंगर कोई रफ्चर नहीं आता है इट मिन्स जो इवह पर गुड़ कॉल्टी अप्वालटी हो यानि गुड़ सीमेंट है लेकिन अगर तिन सो चालिज न्यूटर अगर लोड अगर करता है अगर उसमें कोई डराद भी अगर आ जाता है उसके अंदर वह गुड क्वाल्टी सिमेंट नहीं है तो यह भी दूस्ते एक तरह का टेस्ट है लेकिन इसमें समय को जाता लाता है यानि टुटली आपको लग जाता है टेस्ट के लिए तब इसको चेक कर सकते है बीना क अधियों अधिया में जाता है यही टूटल जो है नाइन नैंन प्रवेटर हाउ सिमेंट टेस्ट करने का जाहिस अधियों सबसे लाजट बने है इस स्पेसिग घ्रेविटी आप सिमेंट लिच अख लिए फिलासमेटर्स हमें लोग चेक करते है यह लिच अग्लियर्प्त कfilm क्रेल चेक है कि उसका प्राउट स होगा वियुक्त हां बताने हैं कि क्यों हम लोग उसका चेक रहते क्या क्यों किसी भी मेतर्यल के बिहवियर को बताता है सिन समस्याख ग्रेंग मिलौ से लेकर के 1 थौए किसी भी मिटेरियल का है तो एक अच्छे quality यानी good quality of cement का जो ranges जो होना चीह जो specific gravity जो है यानी 3.1 से लेकर तिरी पांट से लेकर 3.6 से लेकर 3.6 जो specific gravity उसका जो है यानी good quality of cement यानी good cement के लिए जो आपका specific gravity 3.1 से लेगे 3,6 के वीच का होना चीए जहाए जाए उपक्राइसपिक ग्रेविटी जहाए तो दोस्तों जैसा कि हमने यह पांचनमर बता जो फ्लोट होता है जो सिमेंट का पार्टिकल जो उपकर तेड़ता यानि फ्लोट होता जो यह टोटली स्थेस्विक ग्रेविटी पर डि यहां पर पानी में तरहेगा जो अगर इस्पेसिक ग्रेविटी जो इसी ग्रेविटी अगर more than one एक से अगर ज्यादा हो जो तो वह क्या करीका सिंक यानि धस जाता है यानि पानी कने अप रखोगे तो वह सिंक हो जागा जैसा कि वह आप देख सकते ज्जासा कि अच्छा क्वालिटा रफम्पिंट का इस परें था इस जादा है लेकिन कभी-कभी बहुता है जो सिमें तीन प्रंपेंट इक सेक्ट रोच हो जाता कवे तो वह उससे कम जाता कभी कभी तो क्या था पाली के पर फ्लूट होने लगता यानी तैरने लगता जो तुस्टरा के सिमेंट को जो हम लोग यूजम नहीं ले सकते जो वह कई ना किसका इस्ट्रेंग्ज्ट छुका यानि कम हो ना पर किसी सीमेट के क्वालिटी को सकते हैं कि सीमेट व्रकेबल है कि नहीं है जो आप चेक कर सकते हैं इसमें ज्यादा कोई केंपीजन तो है नहीं जो आपको याद रखना जो क्या क्या प्रसीजर है जैसा कि हमने बताया था डेट ऑफ पैकिंग कालर अप सीमेंट जो सबसे पहले आपको इस अपको यह वीडियो समझ में आगा थैंक्स पूर वाचिंग इस वीडियो